तुम चलते रहो मेरे नाम से, मैं आगे बढ़ता रहूँगा शान से।
Welcome back to BODYBUILDING TV का एक बार फिर से आपका स्वागत है BODYBUILDING TV पे। तो आज काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार न्यूज़ आ रही है दोस्तों फिटनेस इंडस्ट्री से और बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री से, स्पेशली GURUJI से। तो GURUJI जीत चुके हैं GOLD MEDAL दोस्तों। वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा, फिर आपको पता चलेगा। साथ ही विक्की पाजी का भी एक PHYSIQUE UPDATE दोस्तों, और MANOJ PATIL की तरफ से काफ़ी ज़्यादा बड़ी BIG NEWS आ रही है दोस्तों इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखेगा, अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो शुरू करते हैं फर्स्ट PHYSIQUE UPDATE के साथ, वो है VARDHAN malhotra की यंग टैलेंटेड एथलीट है दोस्तों, और काफ़ी ज़्यादा धमाका करने वाले हैं ये कंपटीशन में, क्योंकि इतनी अच्छी और मैच्योर फिजिक काफ़ी कम लोगों की है कंपटीशन में। आप देख सकते हैं इस वीडियो में इन ये वीडियो इनके लास्ट कंपटीशन का है दोस्तों। आप देख सकते हैं कितने अच्छी वी टेपर आ रही है, बड़े-बड़े शोल्डर्स, बड़े चेस्ट और बहुत ही सेपरेटेड मिड सेक्शन दोस्तों। आर्म्स का एरिया भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये काफ़ी बड़े-बड़े एथलीट्स को डैमेज कर सकते हैं कंपटीशन में, क्योंकि इतनी अच्छी फिजिक और इतनी कंप्लीट फिजिक, अ, काफ़ी कम एथलीट्स की होती है। और मुझे लगता है कि ये प्रो कार्ड के लिए काफ़ी बड़े दावेदार बन सकते हैं। इस AMATEUR OLYMPIA में अगर जीते, जीतने के चांसेस है, बट अगर नहीं जीत पाए तो आने वाले कॉम्पिटिशन्स में ज़रूर ये जीत के ifbb pro बन सकते हैं, क्योंकि ये, अ, मुझे फ्यूचर लग रहे हैं मेंस फिजिक का इंडिया में दोस्तों। इनकी फिजिक आपको कैसे लगी दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए, क्या ये जीतेंगे प्रो कार्ड। तो आप चलते हैं नेक्स्ट PHYSIQUE UPDATE की तरफ, वो है ANDREIDEIU के बारे में। तो ANDREIDEIU फैन फेवरेट एथलीट है सबके ही। तो इनका ये रिसेंट PHYSIQUE UPDATE आया दोस्तों, ट्राइसेप वर्कआउट कर रहे हैं अपने कोच hany rambod के साथ। तो इस साल अभी तक क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं 2022 के मिस्टर ओलंपिया को, और कंपटीशन तो खेला उन्होंने पर थर्ड प्लेसिंग सिक्योर कर पाए और काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड होंगे, बट आराम से जीत सकते हैं किसी भी एक नॉर्मल प्रो शो को और क्वालिफाई कर सकते हैं मिस्टर ओलंपिया को। बट देखना पड़ेगा उनके फ्यूचर प्लान्स क्या होंगे, क्योंकि इस साल अगर उनको मिस्टर ओलंपिया में, अ, बड़ी और अच्छी सिक्योर प्लेसिंग लानी है, हायर प्लेसिंग लानी है, तो उसके लिए उसकी, उनकी फिजिक को भी उनको एक लेवल अप करना पड़ेगा। वैसे इनकी फिजिक कैसी लगी आपको मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। अगर आप इनके फैन हो तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। अब बात करेंगे विक्की पाजी की। तो इंडिया के first classic physique IFBB pro Vicky पाजी ने जब क्लासिक फिजिक डिवीजन को छोड़ के ओपन कैटेगरी में, अ, स्विच किया, तब से उनकी जो बॉडी बिल्डिंग की, अ, जर्नी है थोड़ी सी रुक गई है।
काफ़ी ज़्यादा अच्छे कोच है, काफ़ी ज़्यादा एथलीट्स को सपोर्ट करते हैं विक्की प्याजी। बट अभी फ़िलहाल ओपन कैटेगरी के लिए अपना जो फ्रेम है, अपनी जो बॉडी है, उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा मसल मास ऐड करने की कोशिश कर रहे हैं और डेफिनेटली उन्होंने साइज़ काफ़ी ज़्यादा ग्रो किया है और इतने अच्छे साइज़ के बाद भी वैक्यूम हिट कर रहे हैं। बस अब देखना है कि आने वाले कॉम्पिटिशन में कब कम्पीट करते हैं विक्की पाजी और कब हमको एक ओपन कैटेगरी में बिग मसल मास के साथ विक्की पाजी किसी प्रो शो में दिखेंगे। दोस्तों इनकी फिजिक आपको कैसी लगी दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। तो दोस्तों नेक्स्ट अपडेट है गुरु जी के बारे में। मुकेश सिंह गहलोत GURUJI GURUJI ने जीता GOLD MEDAL, वो भी अंग्रेज़ों के देश में इंग्लैंड में जाके जीता दोस्तों GOLD MEDAL. और आप देख सकते हैं इस न्यूज़पेपर में मुकेश, सुरेंद्र और निर्पाल ने इंग्लैंड में वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भारत का परचम लहराया। लंदन 29 नवंबर कोवेंट्री इंग्लैंड में 26 से 28 नवंबर तक आयोजित विश्व पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भारत ने तीन स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य पदक जीता। मुकेश सिंह ने 110 किलो वर्ग में स्वर्ण पदक, सुरेश सिंह ने दो स्वर्ण तथा 100 किलो वर्ग में एक कांस्य जीता, जबकि निर्पाल सिंह ने 100 किलो वर्ग में कांस्य पदक जीता। ओवरऑल टीम रैंकिंग में अमेरिका पहले, इंग्लैंड दूसरे और भारत तीसरे स्थान पर रहा। तो दोस्तों ये थी इस न्यूज़ की बात। और स्पेशली GURUJI की बात करेंगे तो GURUJI इस भी एज में आज भी इंटरनेशनल शो जीत रहे हैं और GOLD MEDAL ला रहे हैं दोस्तों इंडिया के लिए, इंडिया का नाम रोशन कर रहे हैं। तो GURUJI के लिए तो सबसे पहले सल्यूट कि GURUJI आज भी खुद एथलीट है, खुद इंटरनेशनल कंपटीशन जीतते हैं और GOLD MEDAL लाते हैं इंडिया के लिए, और साथ ही गोल्ड जैसे गोल्ड जीतने वाले एथलीट को भी बनाते हैं दोस्तों। तो काफ़ी बड़ी बात ये, काफ़ी ज़्यादा इंस्पिरेशन और काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करते हैं GURUJI. हर बार कुछ ना कुछ नया करते हैं जिससे एथलीट्स मोटिवेट हो और, और भी एथलीट्स चाहे इस फील्ड में आना, फिटनेस फील्ड में आना। दोस्तों GURUJI के लिए एक बार कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा थैंक यू GURUJI. अब बात करेंगे MANOJ PATIL के बारे में। तो MANOJ PATIL ने काफ़ी दिनों से एक चीज़ मतलब दिखा रहे थे उनके इंस्टाग्राम पे कि हाँ ये चीज़ होने वाली है, बट कैसे होने वाली है और उसका कब होने वाली है और किस तरह से क्या, ये सब अभी तक उन्होंने रिवील नहीं किया था। बट कल उन्होंने उनके इंस्टाग्राम स्टोरीज़ में ये सीधा सीधा रिवील कर दिया कि वो जिम बना रहे हैं, उनका जिम सेटअप हो चुका है लगभग। We are ready for tomorrow, we are going gonna bank.
तो दोस्तों काफ़ी खुशी की बात कि आखिरकार MANOJ PATIL सब कंट्रोवर्सी भूल के छोड़ के अभी काम पे लग चुके हैं और जिम सेटअप कर लिया है अपना और अपने ज़िंदगी में, अपने फील्ड में, फिटनेस बॉडी बिल्डिंग में आगे बढ़ रहे हैं। तो congratulation to MANOJ PATIL, comment box में लिखना ना भूले दोस्तों। और इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए दोस्तों इस वीडियो को। हाँ, हर बार लाइक मांगता हूँ मांगता हूँ मैं, तो उसके लिए sorry, but thank you for watching.